Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे दही मसाला भिंडी की रेसिपी। अगर आपको और आपके परिवार को भिंडी की सब्ज़ी बहुत पसंद है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। दही मसाला भिंडी बनाने के लिए सबसे पहले हम भिंडी को फ्राई करेंगे, इसलिए पैन में हम दो tbsp तेल ऐड करके इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें भिंडी ऐड कर देंगे। तो हमने आधा किलो भिंडी के किनारों को निकाल कर इस तरह से एक से डेढ़ इंच के टुकड़ों में से कट कर लिया है और भिंडी को काटने के बाद हमने इसके बीच में इस तरह से चीरा लगा दिया है। इसे हम तेल में ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक कुक ना हो जाए। तो भिंडी को काटने से पहले आप इसे पानी से अच्छी तरह धोकर सुखा लीजिएगा। अगर इसमें थोड़ा सा भी पानी बाकी रह जाएगा तो ये चिपचिपी हो जाएगी। तो देखिए मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक हमने इसे फ्राई कर लिया है। अब हम इसे पैन में से निकाल लेंगे। तो देखिए पैन में से भिंडी को फ्राई करने के बाद हमने इसे निकाल लिया है और इसमें हमने चार tbsp तेल और ऐड किया। तेल गर्म होने के बाद इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड कर देंगे और जीरा चटकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मीडियम साइज़ की दो प्याज। तो प्याज को इस तरह से स्लाइसिस में काट लेंगे और इसे तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सुनहरी ना हो जाए। तो इस तरह से प्याज का कलर हल्का गोल्डन होने लगे तब तक हम इसे फ्राई करेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक इसे भी हम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे एक मिनट तक और फ्राई कर लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर ली है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। देखिए यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें। और अगर आपको सब्ज़ी थोड़ी सी तीखी पसंद हो तो आप लाल मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दें। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड कर देंगे। मिक्स कर लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इसे लो फ्लेम पर भूनेंगे।
तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक मैंने इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और भून लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप दही। तो दही ऐड करने से पहले आप दही को अच्छे से फेंट लीजिएगा। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इन मसालों के साथ हम दही को पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पकाएंगे, जब तक इसकी भुनाई अच्छे से ना हो जाए और इसमें से तेल ना रिलीज़ होने लगे। तो देखिए, मैंने इसे दही ऐड करने के बाद लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लिया है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है और सारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। और इस स्टेज पर मैं इसमें ग्रेवी के लिए आधा कप पानी ऐड कर दूँगी। अगर आप सब्ज़ी में ग्रेवी ना रखना चाहें, यानी कि इस तरह से थोड़ी सूखी सब्ज़ी बनाना चाहें तो इसमें पानी ना ऐड करें। तो ग्रेवी के लिए आधा कप पानी ऐड करने के बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने इसमें नमक पहले ऐड नहीं किया था तो इस स्टेज पर हमने इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर दिया, या फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दें। साथ ही में हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, ग्रेवी के लिए हमने जो पानी ऐड किया था वो पानी ऐड करने के बाद इस तरह से जब इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आने लगेगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे भिंडी। तो हमने जो भिंडी फ्राई करके रखी हुई है उसे ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे इसे और इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देखिए, मैंने इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लिया है और बीच में मैंने इसे एक बार चेक कर लिया था। तो आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी बन चुकी है। ये देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी। आप यहाँ पर गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी हरी मिर्च और हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है Masaledar Dahi Bhindi। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और सिंपल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो आप जब इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।